Welcome to India Ebook. जैसे कि आप लोग जानते हैं कि India Ebook के द्वारा इग्नू के मास्टर डिग्री के MA Political Science MPS 1st Year का सभी पेपर का क्लास करवाया जा रहा है, जहाँ पे MPS 001 Political Theory इसका हम लोग यूनिट 1 से लेके यूनिट 16 तक कवर कर लिया है। और जिन लोगों ने नहीं देखा वो प्लेलिस्ट में जाके देख लीजिए। आज हम लोग MPS 001 का unit 17 Libertarianism करेंगे, जो मुक्तिवाद है उसके बारे में। ठीक है, तो हमारा जो बुक है उसका PDF कैटलॉग से आप ई बुक खरीद सकते हैं। एक्चुअली क्या है, हार्ड कॉपी अभी मतलब सभी के पास एग्ज़ाम के पहले, अगस्त का एग्ज़ाम जो है इससे पहले अवेलेबल करवाना कंप्लीट नहीं होगा अगले अटेम्प्ट के लिए। और हार्ड कॉपी भी आप खरीद सकते हैं। हार्ड कॉपी में एक्चुअली हालांकि चारों सब्जेक्ट एक ही साथ रहेंगे, लेकिन PDF जो ई बुक है वो <clears throat> हर सब्जेक्ट का अलग-अलग होगा। और आप लोग व्हाट्सअप में जाके, व्हाट्सअप का कैटलॉग है देखिए, कैटलॉग में जाके आपको एग्ज़ाम सारथी मिलेगा और एग्ज़ाम सारथी के अंदर ऐसे आपको बुक मिलेगा MPS 01 Political। उसके बाद उसके नीचे कैसे ख़रीदना है उसके बारे में डिटेल्स लिखा है। आप बहुत ही सुलभ मूल्य से ये सब बुक खरीद सकते हैं, MPS 1, MPS 3। फिर आप यहाँ पे देखिए हमारा जो बुक है इसका जो विशेषता है तो उसमें पहले हर टॉपिक यूनिट जो होगा उस MPS 3 का तो सभी यूनिट का मतलब डिस्क्रिप्शन रहेगा, समरी टॉपिक रहेगा, उस समरी से भी आप लिख सकते हैं क्वेश्चन। फिर इग्नू का जो बुक है उसका जो क्वेश्चन है उसका भी सॉल्व आंसर रहेगा। फिर पिछले 7 अटेम्प्ट का भी सभी आंसर रहेगा। ठीक है, तो आज का कक्षा शुरू करते हैं। Unit 17 MPS 001 Political Theory Libertarianism मतलब मुक्तिवाद। तो ये देखिए एक पिक्चर यहाँ पे है लेफ्ट साइड में, और यहाँ पे इस पिक्चर में भी लेफ्ट राइट लिखा हुआ है। और ये देखिए बीच में है सेंट्रिस्ट, और चारों तरफ अथॉरिटेरियन, कंजर्वेटिव, फिर लिबर्टेरियन ऊपर, और लेफ्ट साइड में लिबरल लिखा हुआ है। तो मैं इसका मतलब भी आप लोगों को समझा के देना चाहता हूँ, तो भी मतलब यह चैप्टर इजी हो जाएगा। पकड़ लीजिए भारत, तो भारत में जितना पॉलिटिकल पार्टी है वो मतलब उनके हिसाब से हम लोग करेंगे। तो लेफ्ट में कौन है? लेफ्ट आप लोग सभी जानते हैं, लेफ्ट है सीपीआई। सीपीआई जो है कम्युनिस्ट पार्टी, उसको लेफ्ट कहा जाता है, तो उसको पकड़िए लेफ्ट में। और राइट कौन है? राइट है बीजेपी। लेफ्ट वाले थोड़ा सा उदारवादी होते हैं, लिबरल, इसलिए उस तरफ ज़्यादा है। देखिए उधर राइट जो है <clears throat> राइट में पकड़िए बीजेपी को। बीजेपी को क्यों राइट में पकड़ लिया? बीजेपी का जो मतलब ट्रेडिशनलिस्ट जो चीज़ है, रूढ़िवादी जो चीज़ है, मतलब कंजर्वेटिज्म, तो सब थोड़ा ज़्यादा है, इसलिए बीजेपी को आप राइट साइड में पकड़ सकते हैं। मतलब ब्राह्मण डोमिनेंस ये सब बीजेपी में है। लेकिन बीच में जो सेंट्रिस्ट है उसमें आप कांग्रेस को पकड़ सकते हैं।
लेकिन हालांकि ऐसा अभी क्या है, अभी जो मॉडर्न पॉलिटिक्स है इसमें भारत का मतलब लेफ्ट अभी पूरा लेफ्ट नहीं रहा, लेफ्ट थोड़ा थोड़ा करके सेंटर की तरफ बढ़ रहा है और राइट भी बैकवर्डली सेंटर की तरफ ही आ रहा है। मतलब अभी इतना रूढ़िवाद नहीं रहा राइट में और लेफ्ट में भी इतना मतलब सोशलिस्टिक भाव नहीं रहा, ठीक है। और तो हमारा जो टॉपिक है आज का वो है Libertarianism। इसमें हम पहले Introduction देखेंगे, फिर देखेंगे What is Libertarianism, फिर Political Theory of Libertarianism, फिर हम देखेंगे उसके अंदर individualism, Individual Rights and Liberty, फिर हम देखेंगे सिविल सोसाइटी, फिर political economy and problem of redistribution और rule of law and limited government देखेंगे। फिर हम एक क्रिटिकल इवैल्यूएशन करेंगे और इसके बाद इग्नू का बुक का जो एक्सरसाइज है वो भी देखेंगे और Past 6 Attempts Question भी देखेंगे। हालांकि लास्ट में भी हम देखेंगे क्वेश्चन क्या-क्या है, लेकिन जब भी हर टॉपिक पढ़ेंगे तभी उस टॉपिक के साथ-साथ वो कौन सा क्वेश्चन आया है उस टॉपिक से रिलेटेड इग्नू के बुक का या पास्ट क्वेश्चन का, वो भी हम लोग एक ही साथ करेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का क्लास। इससे पहले आप इग्नू का स्टडी मटेरियल ओपन कर लीजिए। तो पहले Introduction. With the rise of liberalism, उदारवाद का जब विकास हुआ as a theory of welfare state, state, तो वेलफेयर स्टेट जो मतलब क्या है, कल्याणकारी जो राज्य होता है, जो ट्वेंटी सेंचुरी में जो है उदारवाद का विकास हुआ था, जैसे कि हम लोग पहले 16 चैप्टर में भी पढ़े थे वेलफेयर स्टेट को, ठीक है, याद कीजिएगा। इट्स फंक्शंस इंक्रीज्ड मैनीफोल्ड, तो वेलफेयर स्टेट का फंक्शन क्या हुआ ट्वेंटी सेंचुरी में बहुत बढ़ गया इन बहुत सारे क्षेत्र में। It was during the transformation that the state acquired its present all pervasive form. तो सब परवेसिव फॉर्म में भी इसका ट्रांसफॉर्मेशन होने लगा धीरे धीरे। However the fight of classical liberalism was not given up, लेकिन फिर भी क्लासिकल लिबरलिज्म मतलब जो निगेटिव लिबरलिज्म है उसका फाइट खत्म नहीं हुआ। After the Second World War an contribution to the theory of liberalism was made by theorist whose allegiance lay with early classical liberalism. This new movement, which became popular in USA and England in 1960. तो ट्वेंटी सेंचुरी में कौन सा टाइम था, 1960, जहाँ पे यूएसए और इंग्लैंड में और एक नया मूवमेंट शुरू हुआ और इस मूवमेंट का ही नाम है Libertarianism। इसको मुक्तिवादी कहा जाता है, ठीक है, लिबर्टेरियन को मुक्तिवादी कहा जाता है और Libertarianism मतलब मुक्तिवाद। Etymologically Libertarianism means free will, मतलब फ्री का <clears throat> जैसे आप फ्री रहे, फ्री विल कुछ भी कर सकते हैं, और फ्री एडवोकेसी ऑफ लिबर्टी मतलब आपका लिबर्टी मतलब फ्रीडम फ्री रहे, आप मतलब खूब फ्री रहे, कुछ भी कर सकते हैं। लिबर्टी जैसे आपको वो पावर देता है। It is the most radical form of individualism and advocates pure capitalist economy. तो ये वाला जो Libertarianism है वो प्योर कैपिटलिस्ट जो लोग होते हैं, जैसे अमेरिका में प्योर कैपिटलिस्ट इकोनॉमी है, इसका ही ये एग्जाम्पल है। As the surest expression and defence of individuality. In political theory it answers once again fundamental question, that is what are the legitimate functions of the state in a radical way, holding the <coughs> liberty of the individual as sacrosanct, and libertarianism asserts that welfare measures can lead to a collectivist state. Libertarianism is inspired by former periods of liberal progress. तो पीछे का जो फॉर्मर पीरियड था उससे ही Libertarianism का कॉन्सेप्ट आया धीरे धीरे। But after one century during which collectivist and totalitarian ideologies have dominated, they realized that classical liberalism was not strong and principled enough to stem the rising tide of statism. तो स्टेटिज्म का राइज हो रहा था, तो उसके लिए क्लासिकल लिबरलिज्म पूरा मतलब अच्छा से खड़ा नहीं हो पा रहा था, मतलब पूरा करेक्ट प्रिंसिपल नहीं था उसके, इसके लिए ही Libertarianism का मुक्तिवाद का सोच आया। They are more coherent <coughs> sorry और some may say radical than traditional liberals in their defense of personal liberty and market economy in their opposition to state power. Libertarian scholars, जो लिबर्टेरियन मुक्तिवादी जो विद्वान थे वो लोग क्या सोचते थे, हैव शोन दैट, उन्होंने देखा दर्शाया कि decentralized action of individuals who pursue their own ends in a free market, which makes it possible to create and maintain the spontaneous order to bring prosperity and to support complex civilization in which we live. मतलब इसमें लिबर्टेरियन स्कॉलर लोगों ने देखा है, जो इसमें क्या होता है, डिसेंट्रलाइज्ड होता है, मतलब स्टेट के पास में पावर कम रहता है, लिबर्टेरियन में लोगों के पास ज़्यादा, Libertarianism में ज़्यादा पावर रहता है और वो लोग पूरा फ्री होते हैं, पूरा pure capitalist form of economy है, जैसे कि अमेरिका का है ऐसा, ठीक है। तो अभी हम देखेंगे Libertarianism एक्चुअली क्या है, इस चैप्टर में से ही इम्पोर्टेंट है Libertarianism क्या है, तो हम इसके बारे में देखते हैं। The libertarian philosophy has been propounded by a number of scholars prominent among the F A Hayek, Karl Popper, Talmon, Milton I Berlin, M Rothbard, Robert Nozick, Ayn Rand. इन सभी ने मतलब स्कॉलर जो है इन लोगों ने लिबर्टेरियन का, मुक्तिवादी का जो धारणा है, फिलोसॉफी है, आइडियोलॉजी है, उसको दिया। Taking liberty as the ultimate value, it asserts that in one to protect liberty, a society must have strong private property rights. तो प्राइवेट प्रॉपर्टी राइट्स सोसाइटी के पास बहुत स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, या फ्री मार्केट होना चाहिए, मिनिमल गवर्नमेंट मतलब गवर्नमेंट का इंटरवेंशन कम से कम होना चाहिए। Some writers have termed libertarianism as freedom. तो बहुत सारे राइटर हैं उन्होंने Libertarianism को, मुक्तिवादी को, मुक्तिवाद को एक, एक फ्रीडम के तरह मतलब तुलना किया है। The best way to understand the various terms is to know what libertarians believe in. In few words, libertarianism believes that individual freedom is a fundamental value that must underlie all social relation, economic exchanges and political system. Essentially, libertarians preach freedom in all fields, including the right to do what one wants with one's own body insofar as one does not infringe. मतलब infringe मतलब कोई ख़त्म नहीं कर पाएगा on, on the property and equal freedom of others. They believe, मतलब Libertarianism के जो समर्थन में थे वो लोग बिलीव क्या करते थे, voluntary cooperation between individuals in a free market, मतलब वॉलंटरी, कोई फोर्सफुल या कंपलसरी कोऑपरेशन नहीं, वॉलंटरी जिसका मन चाहे, is always preferable to coercion exerted by the state. जो कोअर्शन अप्लाई करता है मतलब फोर्स अप्लाई करता है उसको वो मतलब नहीं हो मार्केट में। They believe that rule of the state is not pursue goals in the name of community. The state is not there to distribute wealth, promote culture, support the agriculture sector and help small farms, but should limit itself to the protection of individual rights and let citizens pursue their own goals in peaceful way. Libertarianism, Muktibad, is opposed to collectivist ideologies of all types, be it of the left or of the right. मतलब Libertarianism हमारा जो पहला इमेज देखे थे कहाँ पे थे, ऊपर पे था, तो लेफ्ट और राइट का दोनों का मतलब मिली जुला टाइप है Libertarianism, जिसमें मतलब पुराना जो रूढ़िवाद जो है कंजर्वेटिज्म और लिबरल दोनों को देखा जाएगा, ठीक है, और स्टेट का अथॉरिटी कम से कम रहेगा इसमें। They oppose all whose purpose is to regiment it individuals in pursuit of collective goals.
What is Libertarianism, तो ये वाला बुक का भी क्वेश्चन है और दिसंबर 2019 में आया है। इस चैप्टर में मैं आपको मतलब सिलेक्टिव पढ़ने के लिए बोल रहा हूँ, सिर्फ यही वाला क्वेश्चन करके जाइएगा, व्हाट इज़ Libertarianism. बाकी मतलब कुछ ज़्यादा पढ़ने का ज़रूरत नहीं है इस चैप्टर में, ऐसे नहीं आता है इस चैप्टर से। तो इस जून के लिए ये वाला ही सिर्फ Libertarianism क्या है, ये वाला कॉन्सेप्ट पढ़ के जाइएगा, ये वाला कॉन्सेप्ट पढ़ना ही है आपको, ठीक है। बाकी चैप्टर ऐसे पढ़ के चले जाइएगा, मतलब पूरा ज़्यादा से ज़्यादा मतलब पढ़ने का कोई ज़रूरत नहीं है, बस ऐसे ही पढ़ना, ठीक है। Thus Libertarianism rejects the main political developments of the twentieth century, that is the sustained growth in the size of the state and the range of the intervention in private lives of citizens. The libertarian movement hardly existed in 1960s, but really took off in the United States in early 1970s. तो कब इसका एग्जिस्टेंस हुआ रियलिटी में? 1970s से पहले यूनाइटेड स्टेट्स पे। After a century of eclipse, classical liberalism in its libertarian offspring is becoming an influential philosophical doctrine and movement in the 21st century. Like all philosophical movements, libertarianism is varied, containing several schools and subgroups. One will find no unanimity about the theoretical justifications, its goals, or the strategy that should be adopted to reach them. Mainly, there are two types of libertarianism, and each has its own answers to the queries. One group, the anarch-, anarchist, that is anarcho-capitalist, और दूसरा जो ग्रुप है उसको कहा जाता है मिनी आर्कटिस्ट, ठीक है। तो ये दोनों ग्रुप, ग्रुप के बारे में आप पढ़िएगा खुद, नोट डाउनलोड कर लीजिएगा उसका, नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका पीडीएफ का लिंक मिल जाएगा आप लोगों को। फिर द क्वेश्चन अराइजेस, तो क्या क्या क्वेश्चन अराइज होता है? Why the libertarians endorse these views so sharply at variance with most political theory. Firstly, libertarians hold an extremely strong doctrine of individual rights, particularly the right of individuals to acquire and hold property. Secondly, libertarians believe that the op- operation of an unrestricted system of laissez-faire capitalism in most desirable social system, मतलब मार्केट जो है वो फ्री रहना चाहिए, अनरेस्ट्रिक्टेड होना चाहिए, कोई रेस्ट्रिक्शन ना हो। फिर political theory of Libertarianism. It is claimed that the key concepts of political theory of libertarianism have developed over many centuries.
The first thinking of them can be found in ancient China, Greece and Israel. They began to be developed into something resembling modern libertarian philosophy in the work of such 17th and 18th century. The scholars have given a new intellectual impetus to the libertarian movement. A growing concern of personal autonomy has provided personal ground for showing the idea. Showing of the idea. Some of the important concept of libertarian theory are as follows. तो पहले है individualism. While the libertarian ideals of individualism has certain family resembles with the neoclassical defense of capitalism, anarcho-individualism and classical liberalism. तो ये जो ये रिसेंबल मतलब एक कॉम्बिनेशन कह सकते हैं किसका किसका, neo classical defence of capitalism का, एनार्को इंडिविजुअलिज्म का और क्लासिकल लिबरलिज्म मतलब निगेटिव लिबरलिज्म का, निगेटिव उदारवाद, ऋणात्मक जो उदारवाद है उन सभी का मिश्रण कह सकते हैं इसको। It is reducible to none of this. Libertarianism can only be understood against the backdrop of the emergence of totalitarianism and modern welfare state since 1930s. Libertarianism, मुक्तिवाद, represents the most radical form of individualism, short of outright anarchism. Along with it, it excelled the pure capitalist economy. वही मतलब ये क्या है, एक प्योर कैपिटलिस्ट इकोनॉमी है आपका Libertarianism. However, the libertarian defence of capitalism would legit-, legitimize a degree of economic inequality that true anarchists could not abide. The works of Ayn Rand are a leading expression of libertarian ideal of individualism, even it sometimes taken extreme and occasionally unrepresentative form. फिर हमारा नेक्स्ट जो है बुक का क्वेश्चन भी है इसमें, Individual Rights and Liberty, question number 3। ऐसे आप बस रीड करके जाइएगा ये सब। इसमें सिर्फ आपको What is Libertarianism का पहला जो 2 स्लाइड है Introduction के बाद वाला वही अच्छे तरीके से पढ़ना है इस चैप्टर में से आपको, ठीक है। फिर central to Libertarianism is the claim that the individual should be free from the interference of others, मतलब जो भी इंडिविजुअल हो वो फ्री रहे किसी दूसरे का इंटरफेरेंस से। Personal liberty is the supreme moral good, hence one's liberty can justifiable.
Be restricted only if he consents to the restriction. जब भी वो उसका कंसेंट दे वो तभी उसको रेस्ट्रिक्शन दिया जाए, नहीं तो कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं दिया जाए। उसका जो लिबर्टी है वो सुप्रीम रहे। Any other restriction including taxing incomes for the purpose of redistribution is unjust. मतलब टैक्स पेमेंट करा वो भी अनजस्ट है। In, in other words, the libertarians couch their theory in the language of rights. Each individual has natural negative rights to at least life, liberty and property. No other can justifiable harm it, restrict his freedom or take his property. कि कोई उसका फ्रीडम को रेस्ट्रिक्ट करना ही पाए, कोई इसका मतलब प्रॉपर्टी को छीन नहीं पाए। No one can violate, no one can violate his rights without his consent. कोई इसका राइट भी वायोलेट कर नहीं पाए। Moreover, these are general rights. They apply, so to speak, against the whole world. And since rights invariably have correlative duties, all the people in the world leave the duty to interfere with the right holder's life, liberty and property. Each person possesses these rights simply by virtue of his humanity. He does not have to do anything to obtain this moral protection. The possession of rights does not depend upon the consent of others. They are essential moral constituents of personhood. They are not granted by the government or by the society. They are inherent in the nature of human beings. In the context of the rights, what is important to note? क्या क्या है राइट, मतलब दोनों तरह के ये हो सकते हैं, पॉजिटिव राइट और negative right. Positive right, negative right में हम लोग क्या देखेंगे, जो आर्टिकल 21 भारत का देता है और निगेटिव कह सकते हैं आप राइट टू लाइफ। एक्चुअली इसमें क्या है, मतलब कोई दूसरे से आपका लाइफ को प्रोटेक्ट कर रहा है, लेकिन आप भी खुद का तो जान ले सकते हैं, इसलिए सेफ खुद का लाइफ को प्रोटेक्ट करने के लिए आर्टिकल 20 है भारत में, 22 है, ठीक है। आर्टिकल 21 और आर्टिकल 22 आप देख लीजिएगा। फिर इंडिविजुअल राइट्स का अगला भाग, individual rights and liberty. Thus we see two important features of libertarianism. पहला, the primary purpose of negative general rights is the protection of individual liberty to ensure that no one's life is restricted without his consent. Secondly, the libertarian holds that sufficient reason to reject any allied moral and principle of distributive justice is that such a rule or principle restricts someone's freedom without his consent. Libertarianism takes liberty as our sole right against considering liberty as the sole value of the promoted by the government and the individual.
Just like the concept of negative rights, libertarianism also emphasizes negative aspect of liberty, that, that is liberty as absence of imposition by other people, specifically those impositions that are caused by their intentional actions. And last but not least, why would people value liberty? किस लिए liberty को value दिया जाता है, उदारता को? For libertarians, liberty is not another good like peanut butter. एक कुछ ऐसा गुड नहीं है जो पीनट बटर और कार के तरह। It is rather a necessary condition of action in the sense that if we do X, X मतलब यहाँ पे कोई काम, मतलब समथिंग एक्स कुछ भी कर रहे, it has to have been the case by definition that nothing prevented us doing it. तो कोई हम एक्स काम कर रहे तो उस एक्स काम को करने से कोई हमको रोक ना पाए, इसको ही लिबर्टी कहा जाता है। Liberty is the condition of being able to do whatever it is, the liberty to do which is in question. In other words, it is not really up in the air whether liberty is a good thing or not. Liberty is as good as whatever can be achieved by acting. According to libertarians, liberty is not a value, it is a condition of action. ठीक है, अगला है सिविल सोसाइटी। ये हमारा इग्नू का बुक का क्वेश्चन नंबर 2 है। Every individuals must combine with others to fulfil their needs and desires. आप लोग हमारा ये ह्यूमन जो है वो हम लोग क्या है, एक साइकोलॉजिकल एनिमल कह सकते हैं, एनिमल ही है हम लोग। तो हम लोग क्या मतलब हमारा साइकोलॉजी क्या कहता है, हम लोग अकेले नहीं रह सकते, हमारा नीड्स और डिज़ायर के लिए हम मतलब ग्रुप में रहते हैं। Combines, every individuals must combines with others, हम लोगों को दूसरे का सहायता भी चाहिए। Society is an association. Society क्या है, एक एसोसिएशन ऑफ इंडिविजुअल से गवर्नड बाय लीगल रूल्स, जिसमें विधि के द्वारा एक चलना कहता है। एक एसोसिएशन है, जिस एसोसिएशन को कोई कानून चला रहा है उसको सोसाइटी कहा जाता है। It is not a large one community, मतलब एक ही कम्युनिटी का सभी लोग हो, ये सोसाइटी भी हो नहीं भी हो सकता है। मतलब एक सोसाइटी एक फैमिली भी नहीं हो सकता है और एक बड़ा सा एक कम्युनिटी ऐसा भी नहीं हो सकता है। बहुत सारे कम्युनिटी, बहुत सारे फैमिली लेके, और बहुत वन कम्युनिटी मतलब पूरा वन कम्युनिटी का सभी आदमी नहीं, उस एक पार्टिकुलर कम्युनिटी का कुछ आदमी, कुछ फैमिली का आदमी, ऐसे लेके सोसाइटी बनता है। A great degree of order in society is necessary for individuals to survive and flourish. It is easy to assume that order must be imposed by a central authority.
The we impose order on a stamp collection or a football team. The great insight of libertarian social analysis is that order in society arises spontaneously out of the acting of thousands or millions of individuals who coordinate their action with those of others in, in order to achieve their purpose of over human history. We have gradually opted for more freedom and yet managed to develop a complex society with an intricate organization. The most important organization in human society क्या है? Human organization, human society. उसमें law, language, money and market all develop spontaneously without central direction. Civil society in another example of spontaneous order. The association within civil society are formed for a purpose, but still civil society itself is not an organization and does not have a purpose of its own. इसका खुद का कोई पर्पस नहीं होता है, वो ह्यूमन लोगों का, इंडिविजुअल लोगों का जो कंबाइंड पर्पस होता है वही फुलफिल करता है civil society. Those associations can take an amazing variety of forms. बहुत सारे फॉर्म के हो सकते हैं civil society, family, churches, schools, clubs, fraternal societies, condominium association, neighbourhood groups and the myriad forms of commercial society such as partnership, corporation, labor unions, trade association, etc. All these associations have served needs in different ways. सभी का अपना अपना मतलब ह्यूमन का सर्व करने का तरीका अलग अलग है सभी सोसाइटी का। जैसे पार्टनरशिप जो है उसमें पार्टनर का डिसीजन, पार्टनर लोग बिजनेस करेंगे, ट्रेड करेंगे। लेबर यूनियन का जो अलग काम है, फैमिली का काम अलग है, चर्च का काम अलग है, स्कूल का काम अलग है। फिर सिविल सोसाइटी में broadly be defined as all natural and voluntary association in society. So some analysts distinguish between commercial and non-profit organization. तो कोई एनालिस्ट सिविल सोसाइटी को मतलब इसको दो भाग में भी भाग कर सकता है। कुछ कहते हैं नेचुरल है, कुछ कुछ वॉलंटरी है, कुछ कहते हैं कि जैसे कि प्रॉफिट और कमर्शियल है, मतलब जो प्रॉफिट अर्न करता है, और कुछ नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन भी है, ठीक है। <clears throat> But according to Boas, the real distinction between associations are coercive, that is state, and those that are natural or voluntary, everything else. Boas ने क्या कहा, कुछ एसोसिएशन है कोअर्सिव मतलब पावर अप्लाई करता है, जैसे कि स्टेट में जैसे होता है, और कुछ एसोसिएशन है नेचुरल और वॉलंटरी, ठीक है। हमारा अगला जो है वो है political economy and the problem of redistribution. Question number 4 of IGNOU book. Libertarianism claims that The only economic order that respects individual freedom is the free market. तो इकोनॉमिक जब भी बात होगा पॉलिटिकल इकोनॉमी का, तो Libertarianism में भी मार्केट फ्री है। एक्चुअली प्योर कैपिटलिज्म का एग्जाम्पल है Libertarianism, जैसे कि अमेरिका में होता है। मैं बार बार कह रहा हूँ Libertarianism मतलब अमेरिका, यूएसए, ठीक है। It is free, it is the free market. To them, the free market is an example of freedom in action. At the heart of the free market is the voluntary bilateral exchange. If two parties exchange some goods voluntarily or make some contract voluntarily, then so long as this does not involve the violation of another's right, no one has the right to interfere in it. According to the libertarians, the free market is the sum of voluntary exchanges and contracts. मतलब जो कॉन्ट्रैक्ट हो वॉलंटरीली एक्सचेंज हो उसमें, और कॉन्ट्रैक्ट भी वॉलंटरी हो फ्री मार्केट में, going on in a society, nothing more and nothing less. Any distribution that occurs in the operation of free market is therefore just since at no stage has anyone's right have been violated and all exchanges were voluntary. The market is superior to other economic systems since it handles human ignorance by passing information in coded form through the practice mechanism, which indicates areas where profits could be made and resources efficiently used. It does all this and allocates resources without being predicated on the specific goals or assuming what goals of the people are. The market arises from the fact of humans can accomplish more cooperation with each other than individually and the fact that we can recognize this. Many people accept that markets are necessary but still feel that there is something vaguely immoral about them. They feel that market lead to inequality or they dislike the self-interest reflected in the markets. But libertarianisms have the markets are not only essential to economic progress, but they are moral, consensual and lead to more virtue and equality than government coercion. This is done through information and coordination, prices, efficiency in production, technological innovation and competition. अगला है हमारा पॉलिटिकल इकोनॉमी का दूसरा भाग, द प्रॉब्लम ऑफ रीडिस्ट्रीब्यूशन। तो उसका पहला है फर्स्टली, ये सब आप खुद पढ़िएगा एक एक बार। कुछ कंडीशन दिया गया है, फोर्थली एंड लास्टली, ये पांचों कंडीशन आप खुद कीजिएगा।
अभी हम लास्ट रूल और फ्लॉ अनलिमिटेड गवर्नमेंट देखेंगे। Libertarianism is not libertarianism और hedonism. It is not a claim that people can do anything want to and nobody else can saying. Rather, libertarianism proposes a society of liberty under law in which individuals are free to pursue their own lives and so long as they respect the equal rights of others. तो रूल ऑफ लॉ क्या है? The rule of law means that individuals are governed by generally applicable and spontaneously developed legal rules, not by arbitrary commands, and that those rules should protect the freedom of individuals to pursue happiness in their own way, not aim at particular result or outcome. To protect rights, individuals form governments, but government is a dangerous institution. As stated above, libertarianism arose as a reaction against the social welfare state. Like early liberals, he considered the state the greatest enemy. State क्या है? A greatest enemy and, and, and any interference which the right to private property as an assault upon the rights of the individuals. A more powerful definition of the libertarian view of the minimal state has been developed by Robert Nozick in his book Anarchy, State and Utopia. तो रॉबर्ट नोजिक ने एक डेफिनेशन दिया है जिसमें कि मिनी स्टेट का मतलब बहुत कम पावर रहे, मिनिमल इंटरफेरेंस रहे। Nozick talks about the state in the context of individual rights. Since Nozick strongly believes in the rights of the individuals, he seriously considers the anarchist claim that the that he monopoly of the use of force by the state may violate the individual's rights and hence the state is immoral. तो स्टेट क्यों इमोरल है? स्टेट मतलब जो <clears throat> इंडिविजुअल का राइट्स को छीन लेता है, इसके वजह से स्टेट इमोरल है। In short, the concept of limited government propounded by the libertarians acknowledges the state as a permanent necessary evil. Evil मतलब खराब चीज। In doing so, it exploits the insights of philosophers such as Adam Smith. तो हमारा अगला जो है क्रिटिकल इवैल्यूएशन, ये भी आप खुद देखेंगे। क्रिटिकल इवैल्यूएशन वाला पोर्शन आप खुद देखिएगा। इस चैप्टर में एक्चुअली मैं इतना ज़्यादा नहीं पढ़ा रहा हूँ, एग्जाम भी आ रहा है। क्रिटिकल इस चैप्टर में व्हाट इज Libertarianism जो है वो आप पूरा सा करके जाइएगा। अभी हम क्वेश्चन देखेंगे तभी आप समझ जाएंगे। इग्नू का बुक का क्वेश्चन है, देखिए पहला वाला, explain in your own words the meaning of Libertarianism, यही करना है आपको। ये क्वेश्चन दिसंबर 2019 में आया है लास्ट 6 अटेम्प्ट में से, और कोई भी क्वेश्चन नहीं आया है इस चैप्टर में से। Libertarianism पूरा मतलब करने से हो जाएगा ये चैप्टर आपका।
फिर write an essay on civil society, ये भी हम लोगों ने किया है, ये भी लिख सकते हैं आप। Discuss individual rights in the context of liberty. फिर critically examine the problem of redistribution, critical evaluation वाला का कोई क्वेश्चन भी नहीं है यहाँ पे। तो ये चारों का क्वेश्चन हम लोगों ने कवर कर लिया है। और दूसरा जो क्वेश्चन है, बाकी सभी क्वेश्चन हम लोगों ने कवर किया है, वो ऐसे एक एक बार पढ़ के जाइएगा। और एक नंबर जो क्वेश्चन है जो एग्जाम में पूछा गया वो आप ज़रूरी करिएगा। जिसे हालांकि दिसंबर अटेम्प्ट में आया है, फिर भी जून अटेम्प्ट में आने का चांस है Libertarianism का, सिर्फ यही वाला टॉपिक Libertarianism क्या है वही, ठीक है। तो यहाँ पे ही हमारा आज का कक्षा ख़त्म करते हैं। जय हिंद, जय भारत। और India Ebook के साथ जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। And finally God bless you all.